Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज हमारा सेवेंथ सेशन रहने वाला है जिसमें हम Bronfenbrenner के बायो इकोलॉजिकल सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले छह वीडियोस हो चुके हैं जिसमें हमने छह अलग अलग टॉपिक्स को कवर कर रखा है। अगर आपने वे वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां पर जाकर वे सारी वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम अशांतकारी व्यवहार संबंधी विकार वाले बच्चों के साथ व्यवहार करने के लिए बच्चों को उसके आसपास के लोगों और सामाजिक संस्थाओं के साथ अंतःक्रिया करने का सुझाव देता है? Which of the following approaches suggests interaction of the child with the people around him and with social institution to deal with the disruptive behavior disorder? तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। बच्चे को उसके आसपास के लोगों और सामाजिक संस्थाओं के साथ अंतःक्रिया, लोगों और संस्थाओं के साथ अंतःक्रिया की बात सिर्फ एक ही थ्योरी में की गई है जो कि है Bio-Ecological सिस्टम। यहाँ पर हम बात करें तो भी आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड के अंदर, तो right answer option number second हो जाएगा। यूरी ब्रेन ब्रेनर के द्वारा ये दिया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, बच्चों के व्यवहार को समझने के लिए विद्यार्थियों के घर के वातावरण का महत्वपूर्ण स्थान है तथा इससे प्राप्त सूचना को प्रभावशाली शिक्षा शास्त्र के निर्माण से जोड़ा जा सकता है। यह तथ्य अधिगम के सिद्धांत से संबंध है। व्यवहारवादी, पारिस्थितिकी, रचनावादी और सामाजिक रचनावादी। अब यहाँ पर फिर वही बात चल रही है, यहाँ पर आप कर क्या रहे हो? देखिए, attaching importance to the home setting of student to understand the children's behavior and using information to build effective pedagogy related to which of the following theories. बच्चों के घर का वातावरण का स्थान महत्वपूर्ण है बच्चों के व्यवहार को समझने के लिए, और इससे जो आपको इन्फॉर्मेशन निकलती है उन्हीं को आप शिक्षण शास्त्र में उपयोग कर सकते हो। तो ये बात अगेन किससे जुड़ी हुई हो गई, आपके इकोलॉजिकल सिस्टम यानी पारिस्थितिकी सिद्धांत से जुड़ी हुई हो गई, जिसमें बात करते हैं कि बच्चा घर में किस तरह से इंटरेक्शन करता है, फिर घर में जैसे माता पिता के साथ किस तरह का इंटरेक्शन चल रहा है, माता पिता का स्कूल के टीचर्स के साथ किस तरह का इंटरेक्शन होता है, तो ये सारी चीज़ें बच्चे के विकास को प्रभावित करती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Bronfenbrenner के जैव पारिस्थितिकी सिद्धांत के नाम में जैव शब्द क्या दर्शाता है? The bio in the Bronfenbrenner's biological bio ecological theories name reflect. अब ये जो बायो वर्ड है इनकी थ्योरी में ये क्या दर्शाएगा? विकास पर अनुवांशिकी कारकों का प्रभाव, विकास पर माता पिता, शिक्षकों और साथियों जैसे जैविक प्राणियों का प्रभाव, विकास पर माता पिता द्वारा प्रदान किए गए पर्यावरण का प्रभाव, या फिर एकाधिक परिस्थितियों का प्रभाव और इन परिस्थितियों का एक दूसरे पर प्रभाव। देखिए जो जैव शब्द इनकी थ्योरी में लिखा हुआ है वह जैव शब्द दर्शाता है अनुवांशिकी गुणों को, जिसे हम कह सकते हैं जेनेटिक मेकअप्स को। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा।
The influence of genetic makeup on development. Question number four है, व्यक्ति ब्रोनफ्रेनब्रेनर के जैव पारिस्थितिकी प्रारूप के पर है। Individuals are at the of Bronfenbrenner's biological model. व्यक्ति कहाँ पर रहेगा? सेंटर में, extreme left, none of this. तो आई जब पूरी बात ही व्यक्ति की की जाती है, व्यक्ति के विकास की बात की जाती है, तो व्यक्ति ऑब्वियस सेंटर में यानी कि केंद्र में ही रहेगा। इनका ये कुछ मॉडल होता है कुछ इस प्रकार का, इसमें जो सेंटर पे व्यक्ति होता है इसके आसपास फिर ये सारी चीजें चल रही होती हैं। ब्रोनफ्रेनब्रेनर के जैव पारिस्थितिकी प्रारूप के अनुसार व्यक्तियों के विकास को आकार दिया जाता है। According to Bronfenbrenner's model development of individual is shaped by. देखिए इन्होंने जैव पारिस्थितिकी सिद्धांत के बारे में बात करी, तो जैव मतलब कि उनके अनुवांशिकी कारक, पारिस्थितिकी मतलब उसके आसपास के पर्यावरण संबंधी कारक। तो व्यक्ति की अनुवांशिकता और जीन संबंधी कारकों द्वारा, अब यहाँ पे पर्यावरण को मिस कर दिया इन्होंने, व्यक्तिगत अनुवांशिक की पृष्ठभूमि और पर्यावरण के कारकों द्वारा, ये बात बिल्कुल सही है। व्यक्तिगत परिवार की पृष्ठभूमि और पर्यावरण के कारकों द्वारा, यहाँ इसमें अनुवांशिकी को मिस कर दिया है और इनमें से कोई नहीं तो होगा ही नहीं। Right answer option number second हो जाएगा, individual genetic background and environment. तो यहाँ पर आपका जो बायो वर्ड है वह भी आ गया है और जो इकोलॉजिकल वर्ड है वह भी आ गया है। तो right answer option number second हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, ब्रोनफ्रेनब्रेनर के जैव पारिस्थितिक सिद्धांत के अनुसार विकास पर सबसे शक्तिशाली पर्यावरणीय प्रभाव किसके होते हैं? According to Bronfenbrenner's bio ecological theory the most powerful environmental influence on development occurs in the. देखिए मोस्ट पावरफुल एनवायरमेंट इन्फ्लुएंस जो रहेगा वो होता है लघुमंडल में, जैसे हम बोलते हैं माइक्रो सिस्टम। लघुमंडल में, लघुमंडल का आ, जो बच्चे का सबसे पास वाला वातावरण होता है, सबसे पास वाला वातावरण कौन सा रहेगा? जिसमें बच्चे के माता पिता आ जाते हैं, माता पिता के साथ इसमें बच्चे के भाई बहन आ जाएंगे, बच्चे के जो मित्र हैं, दोस्त हैं, वो सारे लोग आ जाएंगे। मध्य मंडल में क्या चलता है, जो लघु मंडल के तत्व हैं यानी मीजो सिस्टम में जो माइक्रो सिस्टम के एलिमेंट्स है उनका इंटरेक्शन मीजो सिस्टम में चलता है। ठीक, फिर आपका एक्सो सिस्टम आएगा जिसमें वहाँ की संस्कृति वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं। फिर मैक्रो सिस्टम आता है जिसमें एक एक्सो सिस्टम जो होता है, एक्सो सिस्टम में बच्चे के पेरेंट्स जो होते हैं वो किस तरह के प्रोफेशन में हैं, वो किस तरह का कार्य करते हैं, उसका प्रभाव बच्चे के विकास से पड़ता है। और मैक्रो सिस्टम में उस देश में किस प्रकार की संस्कृति प्रचलित है उसका प्रभाव पड़ता है। फिर एक लास्ट में आता है घटना मंडल, जिसे हम बोलते हैं क्रोनो सिस्टम। उस सिस्टम उसमें कि उसके टाइम पीरियड के अनु टाइम पीरियड में उस देश में किस प्रकार के परिवर्तन हुए। जैसे हमारे टाइम पीरियड में टेक्नोलॉजी बहुत वो तेज़ी से ग्रो कर रही है, सब कुछ ऑनलाइन काम चल, चलना शुरू हो गया है, या फिर हमारे टाइम पे जो कोरोना पेंडेमिक आया, इस सब का प्रभाव क्या पड़ा हमारे विकास पर, वो आपका क्रोनो सिस्टम क्रोनो सिस्टम यानी कि घटना मंडल के अंदर आ जाता है। तो इस तरह के इन्होंने पांच मंडल दिए हुए थे। अब फाइव सिस्टम्स कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Bronfenbrenner के जैव पारिस्थितिकी सिद्धांत में किस स्तर में विकास पर सांस्कृतिक प्रभाव शामिल है? सांस्कृतिक प्रभाव मतलब उस देश का कल्चर किस तरह का है। अगर हम मीजो सिस्टम की बात करें, मीजो सिस्टम में तो माता पिता का बच्चे के स्कूल के साथ इंटरेक्शन, ये वाली चीज़ें जाती हैं, तो ये तो होगा ही नहीं। अगर हम यहाँ पर एक्जो सिस्टम की बात करें, एक्जो सिस्टम के अंदर माता पिता का जो व्यवसाय है वह बच्चों को किस तरह से प्रभावित करता है, वह आ जाएगा। मैक्रो सिस्टम जो होता है उसके अंदर आता है कि उस देश की संस्कृति किस प्रकार की है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, उस देश का इतिहास किस प्रकार का रहा है। एंड क्रोनो सिस्टम के अंदर, घटना मंडल के अंदर उसके टाइम पीरियड में यानी बच्चे की लाइफ टाइम में किस प्रकार के परिवर्तन उस देश में हुए हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, छोटे आकार की कक्षाओं में शिक्षक कक्षा प्रबंधन पर कम समय और निर्देश पर अधिक समय बिताते हैं। ये उदाहरण Bronfenbrenner के पारिस्थितिकी सिद्धांत के किस स्तर में फिट बैठता है? The smaller size classes teachers spend less time on classroom management and more on instruction. Classroom management से ज़्यादा ध्यान वह इंस्ट्रक्शन पर दे रहे हैं कि यार इंस्ट्रक्शन सही तरीके से होना चाहिए। अब ये किसके अंदर आ जाएगा, micro system, meso system, exo system या फिर मैक्रो सिस्टम? तो ये आता है वहां के एक्सो सिस्टम के अंदर। Right answer option number third हो जाएगा। देखिए माइक्रो सिस्टम तो होना ही नहीं है, मीजो सिस्टम में तो जो माइक्रो सिस्टम के एलिमेंट्स होते हैं उनका इंटरेक्शन चलता है, मैक्रो सिस्टम में तो उस देश के कल्चर के बारे में बात हो जाती है। तो right answer option number third बचा एक्सो सिस्टम में आ जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर नाइन है, लोगों को क्या खाना चाहिए और उन्हें क्या नहीं खाना चाहिए, इस बारे में हमारे देश में चल रही अत्यधिक विक्षुब्ध राष्ट्रीय बहस Bronfenbrenner के जैव पारिस्थितिकी सिद्धांत के किस स्तर का उदाहरण है? The highly disturbing nations debate in our country about what people should eat and what they should not in an example of which level of Bronfenbrenner's Bio-Ecological Theory. देखिए यहाँ पर ये बात कही कि आज के टाइम में एक डिबेट चल रही है कि लोगों को क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। अब ये किसके अंदर आएगा? अगर हम मीजो सिस्टम की बात करें तो मीजो सिस्टम में जो माइक्रो सिस्टम होते हैं उसके ही एलिमेंट्स इंटरेक्शन कर रहे होते हैं, ये होगा नहीं। एक्सो सिस्टम में वही आपका माता पिता के व्यवसाय का बच्चे पर किस तरह का प्रभाव पड़ने वाला है। मैक्रो सिस्टम के अंदर <clears throat> उस देश की संस्कृति के बारे में बात हम कर लेते हैं।
फिर आपका कौन सा बच्चा, फिर आपका बच्चा, एक सेकंड, यहाँ पे शायद थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ है। मैक्रो सिस्टम के अंदर म्यूजिक सिस्टम के एलिमेंट्स आते हैं, मैंने बताने में थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया होगा। एंड एक्सो सिस्टम के अंदर उस देश का कल्चर क्या है वो आपका आ जाता है। इसका राइट आंसर होगा क्रोनो सिस्टम, यानी घटना मंडल, क्योंकि घटना मंडल में ही उसके टाइम पीरियड के समय कौन कौन सी घटनाएं घटित हो रही होती हैं वे आपकी आती हैं। तो इसका right answer option number fourth हो जाएगा, क्योंकि बच्चे के अगर हम हमारी बात करें या फिर बच्चे की बात करें तो उसी के टाइम पर एक ऐसी डिबेट आई कि बच्चे लोगों को क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, जो कि आज के टाइम पे बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। तो ये हमारे क्रोनो सिस्टम के अंदर आएगा कि हमारे टाइम में इस तरह की बात हो रही है कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। इसको लेकर बहुत <clears throat> बहुत सारे मैनुअल्स वगैरह भी आते हैं, डॉक्यूमेंट्रीज भी आते हैं, या फिर डॉक्टर्स भी काफ़ी कंसल्ट करते हैं, कई बुक्स भी लिखी हुई हैं इसको लेकर, ये सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर टेन है, Bronfenbrenner के पारिस्थितिक सिद्धांत की प्रमुख कमजोरी यह है कि यह विकास में संज्ञान की भूमिका को अनदेखा कर देता है। बिल्कुल अनदेखा करा है। संस्कृति की भूमिका को तो इन्होंने अनदेखा नहीं करा है। विकास में अनुवांशिकता की भूमिका को भी अनदेखा नहीं करता है, क्योंकि जो इसका नाम है वो है Bio-Ecological, जिसमें जो बायो है वह आपका आ जाता है जेनेटिक्स से, जेनेटिक या फिर हम इसे हेरिडिटी से रिलेटेड कर सकते हैं, एंड इकोलॉजी जो है वो आपके एनवायरनमेंट और वहाँ के कल्चर को बताता है। तो जेनेटिक एंड कल्चर तो दोनों हैं, बट उन्होंने संज्ञान की भूमिका को अनदेखा कर दिया है, इसलिए इसे आ, क्या कह सकते हैं, ये इसकी वीकनेस हो सकती है या इसका एक क्रिटिसिज्म हो सकता है। तो ये था आपका Bronfenbrenner की इकोलॉजिकल थ्योरी। इसी इस बुक में इसके दस क्वेश्चन ही दे रखे थे, इसलिए मैंने सिर्फ टेन क्वेश्चन ही डिस्कस करे हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में करके जरूर बताइएगा। इस बुक को हम कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं, तो सीरीज को कंटिन्यू देखते रहिएगा। आपको ये आंसर की मिल जाएगी, इस आंसर की से आप बाद में और अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।